जिस ट्रेलर का सभी को बेसबरी से इंतिसार था वो फानले रिलीज हो चुका है दीपिका पादिकोण, रनवीर सिंग और शाहित कपूर की बहुचर्चित फिल्म पद्मावती जिसका ट्रेलर आज रिलीज हो चुका है ये ट्रेलर इतना शानदार है कि इसे आप बिना पलके जपकाये देखेंगे संजय लीला भनसाली के फिلم कितनी शानदार होगी इसका अंदाजा इस ट्रेलर को देखकर बखोबी लगाया जा सकता है दीपिका पादगोंड को रानी पदमावती किरदार में देखना मज़ेदार तो है ही लेकिन रणवीर सिंह यहां बाजी मारते नजर आ रहे हैं बैड मैन लुक में अलाव दिन खिलजी के रोल में रणवीर का अंदास काबिले तारीफ है ट्रेलर में एक भी शब्द नहीं बोलने वाले रणवीर का लुक ही बहुत कुछ बोल गया है ट्रेलर की शिरुवात में दीपिका पादगोंड की एंट्री दिखाए गई है रानी पदमावती के लुक में दीपिका का राजपुतान अंदाज बे मिसाल है शाहित कपुर भी एक सभ्य और शालेन राजा के लुक में अपने किर्दार राजा रावार रत्न सिंग के साथ न्याय करते नजर आ रहे हैं और अब बात करते हैं रणवीर की जितना क्रेज पदमावती के किर्दार में दीपिका को देखने के लिए था अब उससे कहीं ज़्यादा क्रेज रणवीर सिंग को इस फिल्म में देखने के लिए होगा ट्रेलर में रणवीर का ऐसा अंदाज, लुक और अपियरिंस पहले कभी किसी फिल्म में देखने को नहीं मिला जिस दीवानगी और हैवानियत के साथ उनके किर्दार को पेश किया गया है वो किर्दार जहन से जल्दी बाहर नहीं निकल सकता जिसका सर कटे, फिर भी धड़, दुश्मा से लड़ता रहे वो राजपुद राजपुदाना के शौर की गाथा के साथ, शुरू होता है ट्रेलर का पहला डालॉग जो राजपुदी कंगन में उतनी ही ताकत है, जितनी राजपुदानी तल्वार में दोनों किर्दारों के तेवर का अंदाजा इन डालॉग से लगाया जा सकता है शाहिद और दिपिका की पहली बार ओन स्क्रीन रोमैंटिक केमिस्ट्री शानदार नजर आ रही है सोशल मीडिया पर फिल्म पदमावती के ट्रेलर रिलीज को लेकर मेकर्स नहीं जानकारी शेर की थी ट्रेलर रिलीज का ये समय रखे जाने की पीछे एक खास वज़े है वज़े ये है 1303 इसवी की तारीक राजा रतन सिंग और अलावदीन खिलजी के बीच हुई लड़ाई की गवाह है कहाने की इस खास घड़ना को जिस क्रेटीब अंदास से ट्रेलर जारी करने के समय के साथ जोड़ा गया वैसे ही जारी हुए ट्रेलर्स में स्टार्स की किमिस्ट्री भी रोचक नजर आ रही है रानी पदमावती की जिंदगी पर बेस्ट ये फिल्म एक दिसंबर को रिलीज हो रही है